आज Sir Syed Ahmed Khan की जयंती है। आम भारतवासी की नज़र में Syed Ahmed Khan की सबसे बड़ी पहचान यही है कि उन्होंने Aligarh Muslim यूनिवर्सिटी की स्थापना की थी। वही AMU जिसने आज़ादी के पहले पाकिस्तान के निर्माण में अहम रोल निभाया था। इतना ही नहीं, आज भी इस यूनिवर्सिटी का नाम कभी जिन्ना की तस्वीर लगाने को लेकर तो कभी भारत विरोधी नारों की वजह से विवादों में सामने आता रहता है। Syed Ahmed Khan का नाम सिर्फ भारत के ही नहीं बल्कि पाकिस्तान के मुसलमान भी बड़े अदब के साथ लेते हैं। भारतीय उपमहाद्वीप के मुसलमान Syed Ahmed Khan को एक महान शिक्षाविद, समाज सुधारक, अपना उद्धारक और इस्लामिक फिलोसोफर मानते हैं। लेकिन ये Syed Ahmed Khan का असली चेहरा नहीं है। दरअसल ये वही शख्स है जिसने इस देश के बंटवारे का जहरीला बीज बोया था। Syed Ahmed Khan ही वो व्यक्ति है जिसने मुसलमानों के अंदर हिंदुओं के लिए नफरत का बीज बोया। आप Syed Ahmed Khan को आधुनिक भारत का सबसे बड़ा और पहला Hindu फोबिक भी कह सकते हैं। आज मैं खरी बात में तथ्यों, तर्कों और सबूतों के साथ विभाजन के इस खलनायक का असली चेहरा आपके सामने लेकर आऊंगा। आज के दौर में Syed Ahmed Khan की असलियत जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इस देश के लिबरल, सेक्युलर, लेफ्टिस्ट और जेहादी बड़ी चालाकी से देश के विभाजन की हकीकत को आप लोगों से छुपाना चाहते हैं। ये लोग बेहद धूर्तता के साथ Syed Ahmed Khan, अल्लामा इकबाल और जिन्ना के बजाय वीर सावरकर को बंटवारे के लिए जिम्मेदार ठहराना चाहते हैं। लेकिन आज सच सामने आएगा और वो भी पूरे सबूतों के साथ आएगा। आज हर लिबरल, हर सेक्युलर, हर लेफ्टिस्ट और हर जिहादी को यह मानना ही होगा कि अलीगढ़ वाले Syed Ahmed Khan ने ही सबसे पहले इस देश के बंटवारे की बात कही थी। इसी खलनायक ने सबसे पहले मुसलमानों के लिए अलग मुल्क मांगा था। हिंदुओं के प्रति जलन, डर और नफरत के इस Hindu फोबिक सिद्धांत को किसी ने सबसे पहले पेश किया था तो वो थे Syed Ahmed Khan. इन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के तत्काल बाद एक किताब लिखी थी जिसका नाम था रिसाला असबाब बगावत हिंद, जिसमें इन्होंने यह साबित करने की कोशिश की कि इस क्रांति के लिए मुसलमान नहीं बल्कि Hindu जिम्मेदार थे, इसलिए अंग्रेजों को मुसलमानों की बजाय हिंदुओं पर अपना गुस्सा निकालना चाहिए। सैयद अहमद ने ना सिर्फ मुसलमानों को अंग्रेजों की गुलामी करना सिखाया बल्कि इस देश के दो टुकड़े करने का यानी द्विराष्ट्र का सिद्धांत यानी टू नेशन थ्योरी भी सबसे पहले सैयद अहमद ने ही दी। चौदह मार्च अठारह सौ अट्ठासी को मेरठ में दिए अपने भड़काऊ भाषण में सैयद अहमद ने साफ साफ कह दिया था कि Hindu और मुसलमान दो अलग अलग राष्ट्र हैं। अपने भाषण में उन्होंने कहा कि ये सोचिए कि अगर अंग्रेज अपनी सेना, तोप, हथियार समेत देश छोड़कर चले गए तो इस देश का हुक्मरान कौन होगा? क्या Hindu और मुस्लिम कौमें एक ही सिंहासन पर बैठेंगी? बिल्कुल नहीं। उसके लिए जरूरी होगा कि दोनों एक दूसरे को जीतें, एक दूसरे को हराएं। मुसलमान हिंदुओं से जनसंख्या में कम भले हों, मगर वे कमजोर हैं ऐसा मत समझिए। हमारे पठान भाई यानी अफगानिस्तान के मुसलमान पर्वतों और पहाड़ों से निकलकर आएंगे और सरहद से लेकर बंगाल तक खून की नदियां बहा देंगे। अंग्रेजों के जाने के बाद यहां कौन जीतेगा ये सिर्फ अल्लाह ही तय करेगा। तो सुना आपने सैयद अहमद ने क्या कहा था कि अफगानिस्तान से हमारे पठान भाई आएंगे और इस हिंदुस्तान में खून की नदियां बहा देंगे। आज इस भाषण के करीब एक सौ तीस साल बाद भी आप सैयद अहमद के कई चेलों के मुंह से सुनते होंगे कि हमारे सत्तावन इस्लामिक मुल्क भारत को अगर पेट्रोल देना बंद कर देंगे तो सोचो क्या होगा। कई लोगों ने तो कोरोना काल में कुवैत, दुबई और अरब के हुक्मरानों को हिंदुस्तान के खिलाफ एक्शन लेने के लिए चिट्ठियां तक लिख दी थी। तो आइए एक बार फिर बात करते हैं सैयद अहमद के उसी भाषण की जिसमें उन्होंने हिंदुओं से नफरत के अपने सारे गुबार निकाल दिए थे। Hindu फोबिया से ग्रस्त Sir Syed Ahmed को इस बात का बड़ा गुमान था कि मुसलमान इस देश के बादशाह रहे हैं, और इसी गुमान में उन्होंने अपने मेरठ वाले भाषण में कहा था कि जैसे अंग्रेजों ने ये देश जीता वैसे कभी हमने भी इस भारत को अपना गुलाम बनाकर रखा था, मगर जिन्होंने इस देश पर कभी शासन नहीं किया, जिन्होंने कोई विजय हासिल नहीं की, उन हिंदुओं को ये बात समझ में नहीं आएगी। मैं मुसलमानों को याद दिलाना चाहता हूं कि आपने बहुत से देशों पर राज किया है, आपको पता है राज कैसे किया जाता है। आपने सात सौ साल भारत पर राज किया है, अनेक सदियां कई देशों को अपने अधीन रखा है। हम कभी हिंदुओं की प्रजा नहीं बन सकते हैं। तो सुना आपने सैयद अहमद ने क्या कहा था, मुसलमानों ने इस देश पर सात सौ साल तक राज किया है। अब सोचिए पूरे एक सौ तीस साल बाद भी ओवैसी जैसे कुछ मुस्लिम नेता इसी तरह की सात सौ साल तक राज करने वाली बातें कहते रहते हैं। दरअसल ये एक तरह का Hindu फोबिया है जो आज तक चला आ रहा है। अब ध्यान से सुनिए, एक सौ तीस साल पहले सैयद अहमद ने अपने मेरठ वाले भाषण में और क्या-क्या Hindu फोबिक बातें कही थी। उन्होंने कहा था कि अंग्रेज अगर भारत की हुकूमत इस देश के लोगों के हाथों में सौंपना चाहते हैं तो इससे पहले एक प्रतियोगिता यानी परीक्षा का आयोजन होना चाहिए। जो इस प्रतियोगिता में जीतेगा उसी के हाथों में सत्ता सौंपी जानी चाहिए। लेकिन इस परीक्षा में हम मुसलमानों को हमारे पूर्वजों की कलम इस्तेमाल करने की अनुमति देना चाहिए। यह कलम सत्ता की सनदें लिखने वाली असली कलम यानी तलवार है। तो सुना आपने, जिन सैयद अहमद को आज इस देश के मुसलमान आधुनिक शिक्षा का दूत बताते हैं, दरअसल वो अपने मुस्लिम चेलों को कलम नहीं बल्कि तलवार के दम पर हिंदुस्तान को जीतने का मंत्र देते थे। मेरठ में ही नहीं, सैयद अहमद ने दो दिसंबर अठारह सौ सत्तासी को लखनऊ में भी जो भाषण दिया था उसमें भी उनके Hindu फोबिक होने के सबूत मिलते हैं। इस भाषण में उन्होंने कहा था कि पल भर के लिए सोचें कि आप कौन हैं, आपका मुल्क कौन सा है। हम मुसलमानों के हाथों से ही सत्ता अंग्रेजों के पास गई। हमारा मुस्लिम राष्ट्र यानी मुस्लिम शासन वाला भारत उन लोगों के खून से बना है जिन्होंने सऊदी अरब ही नहीं, एशिया और यूरोप को भी अपने पांवों तले रौंदा है। हमारा मुल्क वो है जिसने तलवार के दम पर भारत को जीता है। तो सुना आपने, सैयद अहमद ने भारत की मिट्टी में अपने पूर्वजों के खून मिले होने की बात कही थी और आज एक सौ तीस साल बाद भी इसी तरह के Hindu फोबिया से ग्रस्त कुछ लोग कहते हैं कि सभी का खून शामिल है यहाँ की मिट्टी में, किसी के बाप का हिंदुस्तान थोड़ी है। यानी सर सैयद अहमद की Hindu फोबिक सोच अभी तक खत्म नहीं हुई है, वो लोगों के डी एन ए में आज तक मौजूद है। खैर, सर सैयद अहमद ने द्विराष्ट्र यानी टू नेशन थ्योरी का जो रास्ता दिखाया था उसी पर चलकर इस देश के मुसलमानों ने पाकिस्तान हासिल किया। यहां तक कि पाकिस्तानी सरकार की ऑफिशियल हिस्ट्री में भी ये साफ साफ लिखा गया है कि सर सैयद अहमद सही मायनों में पाकिस्तान के संस्थापकों में से एक थे और उनकी डाली गई नींव पर ही कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना ने पाकिस्तान की इमारत बनाई। सैयद अहमद को हिंदुओं से इस कदर नफरत थी कि उन्होंने हिंदी भाषा के खिलाफ भी कुटिल चालें चली। अरबी, फारसी और उर्दू को इस देश की राष्ट्रभाषा बनाने के लिए उन्होंने हर पैतरा चला। सैयद अहमद अंग्रेजों के पिट्ठू थे, लिहाजा उन्होंने हिंदी के खिलाफ अंग्रेजों को एक पत्र लिखा। इस पत्र में उन्होंने मुसलमानों और ईसाइयों को आपस में दोस्त बताया और हिंदुओं को काफिर बताते हुए लिखा, हिंदी भाषा हिंदुओं की जुबान है जो बुतपरस्त यानी मूर्ति की पूजा करने वाले हैं, जबकि उर्दू मुसलमानों की भाषा है जिसका अंग्रेजों के साथ मजहब का रिश्ता है, क्योंकि हम दोनों सामी या पैगंबरी धर्म को मानने वाले लोग हैं।
मुझे मालूम है कि ये बातें सुनकर सैयद अहमद के कुछ अलीगढ़ी मानसिकता वाले चेलों का खून खौल रहा होगा, लेकिन मैं उन्हें बता देना चाहता हूं कि मैं हर बात तथ्य, तर्क, संदर्भ और प्रसंग के साथ कहता हूं। इसलिए अब मैं आपके सामने एक ऐसे व्यक्ति के विचार लेकर आ रहा हूं जिसकी धर्मनिरपेक्षता पर कोई सवाल नहीं उठा सकता। भारत के मुसलमान आजादी के बाद उस व्यक्ति को अपना सबसे बड़ा रहनुमा मानते हैं। मैं बात कर रहा हूं देश के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल Nehru की। Nehru Aligarh Muslim University के की विचारधारा पर क्या विचार रखते थे, ये जानना हम सब के लिए बहुत ज़रूरी है और वो विचार मुझे मिले हैं इस किताब में, जिसका नाम है the discovery of India, जिसका हिंदी अनुवाद हिंदुस्तान की कहानी इस वक्त मेरे हाथ में है, जिसे लिखा है खुद पंडित जवाहरलाल Nehru ने। Nehru अपनी इस किताब के पेज नंबर चार सौ तीन पर लिखते हैं कि Aligarh Muslim University की परंपरा राजनीतिक और सामाजिक दोनों ही नजरों से दकियानूसी यानी कंजर्वेटिव थी। एक के बाद एक अंग्रेज प्रिंसिपलों के अंदर रहकर यहां अलगाववाद और देश के खिलाफ रुझान पैदा हो गया। यहां के विद्यार्थियों के सामने सरकारी नौकरियां पाने का खास मकसद रखा गया। ऐसे में यहां देशभक्ति और बगावत यानी अंग्रेजों के खिलाफ बगावत की कोई गुंजाइश नहीं थी। अलीगढ़ विश्वविद्यालय ने कभी-कभी और खुलेआम और ज्यादातर पर्दे के पीछे से हर मुस्लिम आंदोलन पर असर डाला है और मुस्लिम लीग का जन्म इन्हीं कोशिशों का नतीजा था। तो सुना आपने, जवाहरलाल Nehru ने Aligarh Muslim University की सोच को दकियानूसी, अलगाववादी और देशभक्ति से दूर बताया था। Nehru अपनी इसी किताब में सैयद अहमद को एक तरह से अंग्रेज परस्त बताते हैं। मुझे पूरा भरोसा है कि जवाहरलाल Nehru के विचार जानने के बाद वामियों, लिबरल और जिहादी सोच वालों को झटका लगा होगा, लेकिन सच तो सच है और सच यही है कि सैयद अहमद ने ना सिर्फ पाकिस्तान की नींव रखी बल्कि हिंदुस्तान में Hindu फोबिया की भी नींव रखी और इसी नींव पर आज खड़ी हुई है Aligarh Muslim University, जहां कभी हिंदुत्व की कब्र खोदने के नारे लगाए जाते हैं तो कभी वहां आतंकवादियों के समर्थन में जुलूस निकाले जाते हैं और यहां तक कि वहां आज भी मोहम्मद अली जिन्ना की तस्वीर पूरी शान के साथ चिपकी हुई है और जब किसी ने उस तस्वीर को हटाने की मांग की तो पूरा जिहादी और वामपंथी गैंग उस पर टूट गया। फिलहाल khari baat prakhar ke sath में इतना ही। आप चाहें तो मुझसे जुड़ने के लिए मेरे फेसबुक पेज प्रखर श्री अठहत्तर को लाइक कर सकते हैं और अगर ट्विटर पर आप मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो मेरा ट्विटर हैंडल है प्रखर श्री अठहत्तर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें और Capital TV को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।